ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कर्क यानी कि कैंसर के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि वीडियो है मई 2024 के मासिक राशिफल के बारे में। मेरा मासिक राशिफल जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत। और इसके साथ ही वीडियो के अंत में कुछ विशेष उपाय भी बताता हूँ, जिसके करने से महीने की सकारात्मकता में वृद्धि अवश्य होती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि कर्क है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। मेरे हिसाब से कहाँ से ज़्यादा सटीकता आती है? मेरे हिसाब से लग्न राशि सटीकता, भौतिकता, वास्तविकता के ज़्यादा पास रिजल्ट देती है। तो अगर आपको कंफर्म है वहाँ से देखिए। यदि आपको नहीं पता और आपकी चंद्र राशि कर्क है तो भी अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। लग्न राशि कर्क है, चंद्र राशि कर्क है, दोनों के लिए टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते, क्योंकि ग्रहों की गोचर स्थिति सेम ही रहेगी अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो। इसलिए यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि कर्क है, दोनों ही अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का सामान्य विश्लेषण से। शुरुआत करते हैं सामान्य विश्लेषण के साथ। आ, महीना कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा दिख रहा है। महीना एक नई शुरुआत लेकर आएगा जीवन की भी, और आने वाले एक लंबे समय के लिए भी कुछ ना कुछ नई प्रक्रिया, कुछ नई क्रिया, कुछ ना कुछ नया नवीनतम इस महीने अवश्य होगा। कारण क्या है कि गुरु, देवगुरु बृहस्पति आपके ग्यारहवें स्थान में आकर बैठ गए और ये उपचय भाव है, लाभ का भाव है, कहीं ना कहीं जीवन को आगे बढ़ाने का भाव है। सबसे पहले लग्न भाव को देखेंगे तो लग्न पर किसी भी ग्रह की दृष्टि नहीं रहेगी, ना ही आ, कोई ग्रह लग्न में गोचर करेगा। चंद्रमा को छोड़ देते हैं क्योंकि चंद्रमा को मैं मासिक राशिफल में कंसीडर नहीं करता, जैसे आप सबको पता ही है। तो लग्न पर किसी भी ग्रह का प्रभाव नहीं है, यानी कि बाकी जो ग्रह हैं वो अपना खुलकर रिजल्ट देंगे, क्योंकि लग्न कुंडली का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण भाव होता है। तो अगर उसमें कोई ग्रह रहता है तो उसकी डोमिनेंस होती है। अभी लग्न पर किसी भी ग्रह का प्रभाव नहीं है तो बाकी सारे ग्रह भी अपना जो रिजल्ट है वो खुलकर और बहुत आराम से देंगे। आ, इस महीने का पहला राशि परिवर्तन देवगुरु बृहस्पति का ही होगा और वो पहली ही मई को आपके लाभ स्थान में आकर बैठ जाएंगे। ये आपके लिए अच्छा ही है, क्योंकि पहले तो गुरु आपके मित्र ग्रह हैं, यानी कि चंद्रमा के मित्र ग्रह जो आपके लग्नेश हैं, और लाभ स्थान में गुरु का आना अपने आप में बहुत शुभता का प्रतीक है। मैं इस पर विस्तृत वीडियो बना ही चुका हूँ, जिसने नहीं देखी है वो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसके साथ ही जब देवगुरु बृहस्पति यहाँ पे आते हैं तो वो आपके काम त्रिकोण को पूर्ण करते हैं, यानी कि जोड़ते हैं अपनी दृष्टियों द्वारा। कई प्रकार की नई इच्छाएं भी जागृत होंगी और कई प्रकार की इच्छाएं पूर्ण भी होंगी। देवगुरु का ग्यारहवें घर में आना अवश्य आपके भौतिक जीवन को आगे बढ़ाएगा। करियर हो या बिजनेस, सब में समृद्धि अवश्य इस महीने से आना शुरू हो जाएगी। बहुत संपूर्णता वाला ये गोचर आपके लिए होगा।
इस गोचर के बाद जो प्रमुख गोचर या प्रमुख राशि परिवर्तन इस महीने होगा वो होगा बुध महाराज का, जो आपके दसवें घर में आकर विराजमान हो जाएंगे दस तारीख को। ये बहुत अच्छा है, बहुत विशेष है, अति विशेष है। क्यों? क्योंकि बुध पतित हो गए थे, बुध गिर गए थे वापस नवम भाव में, वक्री भी थे, पतित भी थे, नीचे भी थे, और ये सब कहाँ हो रहा था? नवम भाव में, यानी कि भाग्य साथ नहीं दे रहा था। तो अप्रैल में हुआ होगा कि कई लोगों के भाग्य के साथ ना देने के कारण कुछ काम अटक गए होंगे। ये भाव दसवें से बारहवां भी है, यानी कि करियर में भी प्रॉब्लम आई होगी, जिनकी दशा अंतर्दशा बहुत ही खराब चल रही थी, जॉब जाने तक की नौबत आ गई होगी। और इवन पिताजी के लिए भी ये थोड़ा सा गोचर अच्छा नहीं रहा होगा, पिताजी की सेहत के लिए, घर के बड़ों से संबंध के लिए। अब और सबसे बड़ी बात है, बुध कम्युनिकेशन के कारक हैं और कर्क वाले थोड़ा सा अपनी बातों को ढंग से एक्सप्रेस नहीं कर पाते। जब बुध खुद जो कम्युनिकेशन के कारक है वक्रीय पतित अवस्था में थे, तो ये कम्युनिकेशन वाली प्रॉब्लम और बढ़ गई होगी। लेकिन अब अच्छी चीज़ है, दस तारीख को बुध दसवें भाव में आ जाएंगे, पुनः अच्छी स्थिति में आ जाएंगे, तो चीज़ें बेटर होंगी, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। बुध आपके उपचय भाव के स्वामी हैं और दसवां भाव भी उपचय स्थान है, यानी कि जो रुके रुके काम थे, अटक रहे तक काम थे, वो इस महीने आपके बहुत पूर्ण हो जाएंगे। क्योंकि ये दसवां भाव जो है ये करियर का भाव तो है ही, इसको कर्म भाव भी कहते हैं, और हर चीज़ में कर्म इन्वॉल्व होता है, और जब कर्म स्थान अच्छा होता है तो हमारे अधिकतम कार्य आगे बढ़ते हैं पूर्णता की तरफ। दसवां भाव जब यहाँ पे सूर्य और बुध की युति होगी तो ये बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। तो अगर करियर में भी कुछ अच्छा करने की चेष्टा कर रहे थे तो उनके लिए महीने का मध्य भाग बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। बुध के बाद सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, हर महीने की तरह एक बार करते हैं वो राशि परिवर्तन हर महीने में, तो आपके ग्यारहवें भाव में आ जाएंगे। अब देखिए आपको क्या और चाहिए, इतना अच्छा योग आपके लिए बन रहा है। अपने आप में गुरु को देखा जाए तो आपके भाग्येश हैं और सूर्य को देखा जाए तो आपके धनेश हैं, और ये बैठे हैं लाभ स्थान में। बहुत सुंदर योग है पैसे के लिए, इच्छाओं की पूर्ति के लिए, सरकारी कार्यों की पूर्ति के लिए, जो सरकारी जॉब पाना चाह रहे हैं उनके लिए, और कहीं ना कहीं बिजनेस में भी आगे बढ़ने के लिए बहुत अच्छा है। और ये जो भाव है ये इच्छाओं की पूर्ति का होता है, और गुरु सूर्य की युति अपने आप में इच्छा कारक पूर्ति होती है और लक्ष्मी कारक पूर्ति होती है, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में गुरु जहाँ भाग्य स्थान के स्वामी है वहीं सूर्य पंचमेश है, यानी कि नेचुरली ही इन दोनों की युति भाग्य और लक्ष्मी कारक होती है। इसीलिए ये गुरु सूर्य की युति जो चौदह तारीख को बनेगी ये बहुत विशेष लाभ आपको देके जाएगी। स्पेशली अगर सरकार से संबंधित कुछ कार्य आप करते हैं, करना चाहते हैं, कुछ सरकारी कार्य अटक रहे थे, उन सब के लिए महीना बहुत अच्छा है और जीवन की वृद्धि होगी, तेज गति से वृद्धि होगी।
इसके बाद एक और राशि परिवर्तन होगा, वो होगा शुक्र महाराज का, और शुक्र भी राशि बदलेंगे उन्नीस तारीख को और आपके लाभ स्थान में जाकर विराजमान हो जाएंगे। अब देखिए ये भी कितना विशेष और कितना सुंदर आपके लिए योग बन रहा है। सर्वप्रथम तो शुक्र अपनी ही राशि में आ गए, अपनी ही राशि में आता ग्रह बहुत स्ट्रांग हो जाता है और वो भी लाभ स्थान में है और उनकी गुरु के साथ युति है, दोनों ही धन कारक ग्रह और सूर्य के साथ बैठे हैं जो धनेश स्वयं है। ये महीना धन के मामले में तो आपका मान के चलिए बहुत अच्छा है। इनकम के सोर्सेस हो, करियर हो, बिजनेस हो, जिस प्रकार में या जिस चीज़ में धन आ गया वहाँ पे आपकी वृद्धि निश्चित है। और ग्यारहवां भाव अपने आप में वृद्धि का भाव है। ग्यारहवें भाव की विशेषता है जो ग्रह वहाँ पे आता है उसके कारकत्व भी बढ़ते हैं। तो शुक्र वहाँ पे आ रहे हैं, विवाह संबंधित योग बनेंगे। सूर्य वहाँ पे आ रहे हैं, सरकारी जॉब ढूंढ रहे थे तो अच्छा योग है। और गुरु वहाँ पे आ रहे हैं, यानी कि धर्म और भाग्य दोनों की वृद्धि होगी। तो ये महीना बहुत अच्छा दिख रहा है आपका। बुध का यहाँ पे अकेले रहना भी आपके करियर को आगे बढ़ाएगा क्योंकि आपको आइडियाज़ आएंगे, कम्युनिकेशन काफ़ी बेटर होगा। राहु और मंगल की युति नवम भाव में, आ, अंगारक योग है, अंगारक दोष भी कह सकते हैं। आ, ये अच्छा इसलिए है कि यहाँ पर जब राहु और मंगल साथ में है, यानी कि जो लोग विदेश से संबंधित काम करते हैं या कुछ अलग सा काम करते हैं, कुछ अनकन्वेंशनल कार्य करते हैं, उनकी वृद्धि होगी। मंगल योग कारक है, राहु के साथ बैठे हैं, राहु प्रैक्टिकल ग्रह है, यानी कि अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के प्रैक्टिकल आइडियाज़ आएंगे। लेकिन पिताजी की सेहत का इस महीने भी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। शनि अभी लंबे अरसे तक अष्टम में बने रहेंगे और अब उनका एक अच्छा प्रभाव भी दिखेगा, तो आपके जीवन में कई नए रास्ते शनिदेव इस महीने खोल सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो महीना काफ़ी अच्छा है। ध्यान बस एक चीज़ का दीजिएगा, जब इतने सारे ग्रह ग्यारहवें घर में आते हैं ना, तो इच्छाओं पर कंट्रोल करना करना भी मुश्किल होता है। मन एक घोड़े की तरह होता है, बेलगाम घोड़े की तरह हमारा मन। उस मन पर अगर हम नियंत्रण पा पाए, जो सबसे मुश्किल चीज़ है। आसपास देख लीजिए, हम कहीं ना कहीं अपने मन के अधीन तो हैं। तो इस महीने जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिस पर आपको ध्यान देना है, वो अपनी इच्छाओं पर थोड़ा सा कंट्रोल करना है। अदरवाइज तो महीना बहुत विशेष है। विशेष प्रेडिक्शंस, इस महीने को एंजॉय कीजिएगा। कभी कभी होता है हम इतने इन्वॉल्व हो जाते हैं अपने कार्यों में कि हम अपने जीवन को एंजॉय करना भूल जाते हैं। थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी रिक्वायर्ड है इस महीने, चीज़ों को उसके अनुसार कीजिएगा, समय के अनुसार कीजिएगा। आ, आगे का सोचिए, कहीं ना कहीं आपने पिछले कुछ महीने से आगे का सोचना बंद कर दिया है। बैठिएगा, एक दिन आधा दिन निकालिएगा और सोचिएगा, विजुअलाइजेशन इसको बोलते हैं इंग्लिश में, कि हाँ क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं और क्या होगा आगे चलकर इस कार्य से, इस पर विचार कीजिएगा। इंस्पिरेशन इस महीने बहुत मिलेगी जो आपके लिए सकारात्मकता लेके आएगी। कम्युनिकेशन पर बहुत काम करना पड़ेगा। इसके साथ ही मैं ये भी कहूँगा कि थोड़ा सा आध्यात्मिक उन्नति कीजिए, उसकी आवश्यकता दिख रही है। मैं कई बार बता भी चुका हूँ कर्क वालों को, आपके भाग्येश बुध बृहस्पति हैं। तो जितना धर्म के पास रहेंगे, जितना धार्मिक चीज़ों से जुड़े रहेंगे, उतनी आपकी उन्नति होगी। हर ग्रह के कारकत्व होते हैं, अगर वो अच्छा है और आपने उसके कारकत्व को निभाया, यही तो ज्योतिष है। ज्योतिष का और काम क्या होता है, वो आपको ये बताएंगे या ज्योतिष विद्या के माध्यम से आपको ये बता सकते हैं कि हाँ आप ये करें तो अच्छा फल देंगे। तो यहाँ पर आप जितना अपने आप को इस महीने भी अध्यात्म से जोड़ के रखेंगे, धर्म से जोड़ के रखेंगे, उतना अच्छा रहेगा। एक चीज़ अवश्य बताऊंगा, इस महीने इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, उसके दम पर कुछ अर्जित कर सकते हैं, कुछ नया कर सकते हैं। महीना शुभतापूर्ण ही आपका दिख रहा है। हैं करियर की तरफ। करियर के लिए महीना बहुत हद तक आपका ठीक ही दिख रहा है। सबसे पहली चीज़ तो है कि दसवां भाव करियर का होता है और यहाँ पे सूर्य उच्च के होकर बैठेंगे चौदह तारीख तक, और दिग्बली भी हैं और उनकी युति शुक्र से हैं जो लाभेश हैं, और वो केंद्र के स्वामी भी हैं जो अपने आप में राजयोग बनाकर बैठे हैं। तो ये महीना विशेष ही दिख रहा है, अच्छा ही दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर धनयोग बन रहे हैं एक प्रकार से, क्योंकि सूर्य धनेश है और शुक्र अपने आप में धन स्थान के स्वामी, सॉरी लक्ष्मी के कारक हैं और अपने आप में लाभ स्थान के स्वामी हैं। तो अगर आपके करियर में अप्रेजल आदि, प्रमोशन, सैलरी इंक्रीमेंट, ये सब इस महीने होने वाला है इसका प्रोसेस, क्योंकि हर कंपनी में अलग अलग होता है, तो आ, उसकी बहुत संभावना है कि आपको इसमें विशेष लाभ मिलेगा। तो महीना बहुत अच्छा है। ध्यान बस ये देना है, उन्नीस तारीख तक शुक्र महाराज यहाँ पर हैं, यानी कि ऑफिस पॉलिटिक्स हो सकता है, और अपने व्यवहार पर बहुत ध्यान दीजिएगा। कभी कभी होता है कि हम कुछ कुछ भी चीज़ बहुत लूजली बोल जाते हैं, मजाक में भी, और उसका एक प्रभाव हमारे व्यक्तित्व पर, हमारे कैरेक्टर पर पड़ जाता है। जब हम घर से बाहर होते हैं तो कैरेक्टर का कहीं ना कहीं एनालिसिस होता है, लोग आपको जज करते हैं। तो यहाँ पर अपने पूरे व्यक्तित्व को लेकर, अपने बॉडी लैंग्वेज को लेकर, अपने कम्युनिकेशन को लेकर, हर चीज़ को लेकर बहुत सतर्क और बहुत प्रोफेशनल रहें। महीना अच्छा ही दिख रहा है। बुध यहाँ पर आ जाएंगे आपके दस तारीख के बाद, दस मई को, तो एक प्रकार से वो भी अच्छा है क्योंकि वो बारहवें घर के स्वामी हैं, विदेश में जॉब ढूंढने में मदद करेंगे, और वो तीसरे घर के स्वामी हैं, यानी कि आ, कुछ अटके कार्य अटक रहे थे, कुछ डिलेज हो रहे थे कार्य क्षेत्र में, वो भी आपके आगे बढ़ेंगे। इवन नई जॉब अगर आप ढूंढना चाहते थे उसके लिए भी दस तारीख के बाद योग बहुत अच्छे बन रहे हैं। तो ओवरऑल महीना अच्छा है। एक और विशेष चीज़ है कि सूर्य यहाँ पर चौदह तारीख को आ जाएंगे और शुक्र यहाँ पर उन्नीस तारीख को आ जाएंगे, तो लाभ स्थान में इतने सारे ग्रहों की युति, और वो भी दसवें भाव से दूसरा है, यानी कि करियर में आगे बढ़ने के मौके तो इस महीने आपको भरपूर मिलने वाले हैं। शनि की तीसरी दृष्टि बनी रहेगी, और अब जैसा मैं बता चुका हूँ पहले वीडियोस में कि अब शनि का थोड़ा सा एक अच्छा स्वरूप देखने को मिलेगा। तो क्योंकि शनि आपके अष्टम के स्वामी हैं, कुछ नए रास्ते भी आपके कार्यक्षेत्र में इस महीने खुल सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए महीना अच्छा है, धन बढ़ता हुआ दिख रहा है। बस एक चीज़ पर ध्यान देना है कि किसी की बातों पे भी बहुत ज़्यादा रिएक्ट नहीं करना। कोई कुछ बोले पहले उसको समझना है, सुनना है, फिर उस पर थोड़ा सा अपना रिएक्शन देना है। एकदम रिएक्शन दिया तो प्रॉब्लम होगी। आ, कुछ नया सीखने का प्रयास कीजिएगा क्योंकि इस महीने आपको वो मौका भी मिल सकता है। इसके साथ ही जैसे मैंने धन बढ़ने की बात तो करी ही, ये महीना ऐसा भी है जब नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिलने के कारण आप अपने कार्यक्षेत्र को और भी आगे बढ़ा सकते हैं। एक प्रकार से फ्यूचर यानी कि आने वाले टाइम में जो भी होगा एक प्रकार से उसकी नींव आपके कार्यक्षेत्र में इसी महीने पड़ेगी। तो ओवरऑल ये महीना आपका कार्यक्षेत्र के हिसाब से अच्छा ही दिख रहा है। हैं बिजनेस की तरफ। बिजनेस के लिए महीना वैसे ठीक ही दिख रहा है। सप्तम भाव बिजनेस का होता है सबसे इंपॉर्टेंट, और अच्छी चीज़ है कि गुरु की दृष्टि अब सप्तम पर पड़ना स्टार्ट हो गई, यानी कि ये महीना बिजनेस में बड़े बदलाव लाएगा। बिजनेस को एक्सपेंड करने का भी मौका मिलेगा, बिजनेस में पैसा भी बढ़ेगा, और अगर आप अपने बिजनेस में इन्वेस्टमेंट भी ढूंढ रहे थे तो उसके लिए भी बहुत अच्छा एक अवसर है। और क्योंकि बृहस्पति आपके सप्तम से बारहवें के स्वामी हैं, अगर आप अपने बिजनेस में अपने पैसे से भी कुछ इन्वेस्ट करना चाह रहे थे और उसके बेसिस पर बिजनेस को आगे बढ़ाना चाह रहे थे, उसके लिए भी महीना बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल महीना शुभता ही लेकर आपके लिए आ रहा है। इसके साथ भी अगर हम देखें तो सप्तम से पंचम में दो ग्रह आ जाएंगे, यानी कि सूर्य और शुक्र। तो सूर्य यहाँ पर आ जाएंगे चौदह तारीख को और शुक्र आ जाएंगे उन्नीस तारीख। तो सप्तम से पंचम में यहाँ पर तीन ग्रह हो जाएंगे और ये बताता है कि आपके बिजनेस में आपको नए आइडियाज़ भी आएंगे। और सप्तम से पंचम उसका लक्ष्मी स्थान बना, यानी कि पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटीज़ भी भरपूर जैसे जैसे महीना बढ़ेगा आगे वैसे बढ़ती रहेंगी। तो बहुत अच्छा महीना दिख रहा है आपका बिजनेस के हिसाब से। केतु और गुरु दोनों मिलकर देख रहे हैं, यानी कि आ, कुछ समझने के लिए भी अपने बिजनेस में रिसर्च करने के लिए भी कहीं ना कहीं बहुत अच्छा ये आपका महीना रहेगा। तो विशेष महीना है बिजनेस के हिसाब से, इसको आगे बढ़ाइएगा। इस महीने में एक और चीज़ अच्छी ये है कि सूर्य की युति गुरु से हो जाएगी चौदह तारीख को। आ, अगर कोई लीगल कार्य अटक रहा था आपके बिजनेस में, इवन अगर पार्टनरशिप में भी कोई प्रॉब्लम आ रही थी, तो उसको भी यहाँ पर बातों के ज़रिए, कम्युनिकेशन के ज़रिए निपटाया जा सकता है। ध्यान क्या देना है, खर्चे थोड़े से बढ़ सकते हैं, क्योंकि जैसा मैंने कहा सप्तम से बारहवें के स्वामी हैं, ये इन्वेस्टमेंट का मौका तो देंगे, लेकिन व्यर्थ के खर्चे भी गुरु की दृष्टि के द्वारा यहाँ पे बढ़ सकते हैं, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। लेकिन महीना वैसे ठीक ठाक है। विशेष प्रेडिक्शंस, अपने बिजनेस को समझने का बहुत मौका मिलेगा। महीने के मध्य भाग के आसपास स्ट्रेस बहुत बढ़ जाएगा, तो उसको हैंडल कीजिएगा। समय की वैल्यू बहुत कीजिएगा, समय निर्धारित कार्य कीजिएगा। एक मैच्योरिटी आती हुई दिख रही है, लेकिन हाँ कभी-कभी ऐसा भी लगेगा कि शायद आ, आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। वो एक कॉन्फिडेंस भी आपका इस महीने थोड़ा सा फ्लक्चुएट रहेगा। मन में बहुत कुछ चलेगा, लेकिन जैसे जैसे महीना अपने अंतिम पड़ाव तक पहुंचेगा आपके मन में बहुत क्लैरिटी आ जाएगी, बहुत कार्य पूर्ण होंगे। इसके साथ ही आपको अपने बिजनेस को नए आइडियाज़ के द्वारा आगे बढ़ाने का मौका मिलेगा और मार्केटिंग के लिए भी कहीं ना कहीं महीना बहुत अच्छा है। तो बहुत शुभता लेकर ये महीना आपका पूरा मई का आ रहा है, इस महीने का लाभ उठाइए। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंसेस की तरफ। इनकम के लिए तो महीना अच्छा है, मैं बता ही चुका हूँ। पहले ही गुरु आपके लाभ स्थान में आ जाएंगे, पैसा बढ़ाएंगे। सूर्य शुक्र की युति ऑलमोस्ट पूरे महीने रह रही है, पहले दसवें भाव में होगी, फिर चौदह को सूर्य यहाँ पे आ जाएंगे, उन्नीस को शुक्र यहाँ पे आ जाएंगे, फिर लाभ स्थान में दोनों की युति होगी। और इनकी युति क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि सूर्य आपके धनेश हैं और शुक्र आपके लाभेश हैं। तो ये महीना आप धन के मामले में तो जो धन कमाना चाहता चाहता है और जानता है, कुछ अपना कार्य करते हैं, उनके एक्स्ट्रा इनकम के सोर्सेस हैं, उनके लिए पैसा इस महीने भरपूर मात्रा में आएगा। इन्वेस्टमेंट की बात करें तो शुरुआती दस दिन ठीक है, लेकिन उतना ज़्यादा लाभकारी कोई मौका नहीं मिलेगा। बीच के दस दिन में थोड़ा बच के रहिएगा, अंतिम दस दिन बहुत अच्छे हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। खर्चों की बात करें तो देखिए, हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा ये है कि इस महीने अनिश्चित खर्चे बहुत होंगे, यानी कि जिन खर्चों के लिए आप तैयार नहीं थे वो खर्चे आपके इस महीने बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। आ, यात्राओं पर तो खर्चे होंगे ही, इसके साथ ही कोई कोर्ट केस चल रहा था उस पर खर्चे होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। बाकी इस महीने कोई पर्टिकुलर चीज़ पे खर्चा नहीं होगा आपका, लेकिन ऐसे अचानक से बड़े-बड़े खर्चे आएंगे जिनके लिए आप तैयार नहीं थे। और अवश्य जब लिंक इनकम आपकी लिमिटेड होती है और खर्चे अनियमित होते हैं तो थोड़ी परेशानियां होती हैं। तो इस महीने कोई पर्टिकुलर बड़ा खर्चा नहीं है, लेकिन ऐसे बड़े-बड़े खर्चे होंगे, ऐसे अनिश्चित बड़े खर्चे होंगे जिनके लिए आप तैयार नहीं होंगे और अवश्य थोड़ा सा वो आपको प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में डाल सकता है। चलते हैं लव एंड रिलेशनशिप की तरफ। सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करेंगे। आ, संभावना है थोड़ी बहुत, स्पेशली महीने के अंतिम भाग में, यानी कि 20 तारीख के बाद मान के चलिए, कहिए शुक्र का जब गोचर होगा 19 तारीख को, जब उसके बाद वो पंचम भाव को देखेंगे, उसके बाद चांसेस हैं, उससे पहले ज़्यादा चांसेस नहीं है। हाँ, नए रिलेशनशिप के स्टार्ट होने के चांसेस इस महीने काफ़ी ज़्यादा हैं। ओवरऑल पूरा ही महीना अगर आपका कहीं बातचीत चल रही थी और रिलेशनशिप की तरफ उसको बढ़ाना चाहते थे तो पूरा ही महीना कहीं ना कहीं उसके लिए आपका बहुत अच्छा, बहुत शुभतापूर्ण दिख रहा है। अब उनकी बात करते हैं जो रिलेशनशिप में है। अब पंचम भाव पर गुरु की दृष्टि आ गई तो चीज़ें थोड़ा ठीक होना शुरू होंगी। पहले से केवल शनि की दृष्टि थी तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम, ऊंच नीच, थोड़े बहुत इश्यूज चल रहे होंगे। अब गुरु आ गए तो गुरु बचाएंगे अवश्य, तो रिलेशनशिप में एक स्टेबिलिटी आना शुरू होगी। शुक्र भी 19 तारीख से यहाँ पे देखेंगे तो एक इंटीमेसी, एक लाइकेबिलिटी, रोमांस, ये सब भी रहेगा। थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि सूर्य भी 14 तारीख को यहाँ पे आ जाएंगे आपके ग्यारहवें भाव में, और जब वो आपके ग्यारहवें भाव में आएंगे सूर्य, तो 14 तारीख से वो आपके पंचम को देखेंगे, तो यहाँ पे थोड़े से ईगो क्लैशेस और थोड़ा गुस्सा रह सकता है। लेकिन अदरवाइज देखा जाए तो ये महीना रिलेशनशिप में एक बेटरमेंट लेके आएगा। पंचम से पंचम में अंगारक दोष बना होगा, यानी कि जब प्रॉब्लम होगी तो अचानक से होगी, यानी कि अचानक से गुस्सा आया, मात्र कुछ मिनट की फाइट ही बहुत बड़ी कन्वर्ट हो सकती है, इसलिए इस महीने आपको अपने गुस्से और इम्पल्सिवनेस पर काम करना है। अदरवाइज महीना ठीक ही है। आ, ये एक महीना एक बैलेंस लेके आएगा, कम्युनिकेशन बेटर होगी, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। इवन जो रिलेशनशिप को विवाह की तरफ लेके जाना चाहते थे उनके लिए भी महीना आप ये बहुत अच्छा एक रूप दिखा रहा है जहाँ पे चीज़ें अवश्य आगे बढ़ सकती हैं। तो महीना रिलेशनशिप के लिए अच्छा है, बस कम बोलिएगा लेकिन ज़रूरत वाली चीज़ें बोलिएगा। इसके साथ ही संयम बहुत बनाकर रखना है हर प्रकार से, गुस्से पर बहुत नियंत्रण रखना है हर प्रकार से। महीना ठीक है रिलेशनशिप के लिए। है वैवाहिक जीवन की तरफ, वैवाहिक जीवन के लिए भी महीना ठीक ठाक ही है। अच्छी चीज़ यह है कि गुरु की दृष्टि सप्तम भाव पर बन गई, जो वैवाहिक जीवन का के लिए प्रमुख स्थान होता है, तो ठीक ठाक महीना रहेगा। बल्कि गुरु क्या है ना, वो प्रॉब्लम सॉल्वर है, तो उनकी दृष्टि यानी कि धीरे धीरे करके मैरिड लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उनका भी निवारण होगा। थोड़ी सी प्रॉब्लम सूर्य और शुक्र की युति से है। क्यों? क्योंकि शुक्र मैरिड लाइफ के एक प्रमुख कारक हैं, तो जब तक वो दसवें भाव में है तब तक तो ठीक है, जब वो आपके ग्यारहवें घर में दोनों आ जाएंगे वहाँ से थोड़ा सा प्रॉब्लम स्टार्ट होगा। क्यों? क्योंकि सूर्य और शुक्र सप्तम से पंचम में आ रहे हैं और ये भाव कहीं ना कहीं काम त्रिकोण का होता है, और जब शुक्र सूर्य के साथ होते हैं, बहुत क्लोज प्रॉक्सिमिटी में आ जाते हैं, तो फिजिकल इंटीमेसी में प्रॉब्लम आती है, स्पेशली अगर कुछ स्पेशल भावों में जाते हैं वो। तो अगर आपकी मैरिड लाइफ ऐसी चल रही थी जिसमें ऑलरेडी फिजिकल लेवल पर या इंटीमेसी की प्रॉब्लम थी, तो यहाँ पर उनके लिए, उन कपल्स के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम्स बढ़ सकती है। उसके कारण फ्रस्ट्रेशन और उसके जो आ, प्रभाव है वो थोड़ा सा नकारात्मक लेकर आ, नकारात्मक स्वरूप लेकर आ सकता है। तो थोड़ा इस चीज़ पर काम करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप मैरिड हैं तो वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा आपके जीवन का होता ही है। अदरवाइज तो ये महीना ठीक ठाक ही है। इवन वह कपल्स जो संतान प्राप्ति के इच्छुक थे, जिनके बीच में सब कुछ ठीक चल रहा था, उनके लिए महीना कहीं ना कहीं अच्छा है। लेकिन ये बस महीना उनके लिए प्रॉब्लमेटिक रहेगा जो ऑलरेडी किसी फिजिकल कंपैटिबिलिटी या फिजिकल इंटीमेसी की प्रॉब्लम के थ्रू गुजर रहे हैं। विशेष प्रेडिक्शन, जल्दबाजी से बचना है। प्लानिंग के लिए महीना अच्छा है। आ, बहुत कार्य पूर्ण भी होंगे, लेकिन एक दूसरे से अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। अपने लेवल पर मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा एक्सपेक्टेशन अपने पार्टनर से मत रखिएगा, चीज़ों को सिंपल रखिएगा। पैसों के मामले में बहुत बहस हो सकती है, तो कोई भी मनी मैटर, कोई फाइनेंशियल मैटर डिस्कस कीजिएगा, लेकिन उसमें उग्रता मत आने दीजिएगा, उसमें एग्रेशन मत आने दीजिएगा। हो सकता है महीने के अंत तक आते आते एक छोटी सी ट्रिप पर भी आपको अपने लाइफ पार्टनर के साथ जाने का अवसर प्राप्त हो। महीना ठीक ठाक सा ही है। स्टूडेंट्स की तरफ चलते हैं, एग्जाम से शुरू करेंगे। देखिए, वैसे महीना स्टूडेंट्स के लिए अच्छा ही है। गुरु का प्रभाव अब आ चुका है पंचम पर, पंचम भाव स्टूडेंट्स का होता है, और बुध की अवस्था भी जो स्टूडेंट्स के कारक हैं महीने इस महीने काफ़ी अच्छी हो जाएगी। एग्जाम से शुरू करते हैं। पहले दस दिन बहुत अच्छे हैं।
बीच के दस दिन में अपनी मिस्टेक्स को रिपीट करेंगे, यानी कि जो मिस्टेक्स करते आ रहे हैं वही रिपीट करेंगे, उसके कारण प्रॉब्लम होगी। अंतिम दस दिन भी आपके ठीक ठाक है, लेकिन यहाँ पर दूसरों के चक्कर में अपना नुकसान करवाएंगे, तो ज़्यादा किसी के ऊपर टाइम वेस्ट मत करें, अपने प्रिपरेशन पर ध्यान दें। महीना जैसे मैंने कहा ठीक है स्टूडेंट्स के लिए, फ़ायदा होगा, धन का फ़ायदा भी हो सकता है, यानी कि अगर आप जॉब ढूंढ रहे थे तो उनके लिए भी अच्छा महीना है। इसके साथ ही बहुत नई संभावनाएं भी आपके लिए खुल सकती हैं। जैसे मैंने कहा गुरु यहाँ से पंचम को देखेंगे जो स्टूडेंट्स का भाव है, और पंचमेश जो है यानी कि मंगल, वो भी भाग्य स्थान में बैठे हैं, और बुध की अवस्था दस तारीख के बाद अच्छी हो जाएगी और दसवें घर में चले जाएंगे। दसवां भाव कर्म स्थान है, तो स्टूडेंट्स के कई कर्म पूर्ण होंगे, और इसके साथ ही जब बुध अच्छी अवस्था में वापस आ जाएंगे तो आपकी रिटेंशन पावर, आपकी एकाग्रता, हर चीज़ में वृद्धि होगी। तो स्टूडेंट्स के लिए तो ये महीना बहुत अच्छा है। सेहत की बात करते हैं, आ, सेहत वाइज ठीक ठाक है महीना, आ, क्योंकि कर्क जो है उनके जो स्वामी होते हैं वो चंद्रमा होते हैं, और ओवरऑल वैसे ही कर्क की इम्यूनिटी थोड़ी कम होती है और चंद्रमा की स्थिति पे बहुत चीज़ें डिपेंड करती है, इसलिए अप्स एंड डाउन सेहत में चलते रहते हैं। बारहवें घर के स्वामी थोड़े से अच्छी अवस्था में आ जाएंगे, तो जो अचानक से तबीयत बिगड़ी थी आपकी अप्रैल के महीने में, वो एटलीस्ट उससे आप उभरते हुए दिख रहे हैं। इस महीने क्या क्या प्रॉब्लम ज़्यादा तंग करेंगी? हड्डियों के रोग, हार्मोनल प्रॉब्लम, सूजन बहुत रहेगी, इन्फ्लेमेशन बहुत रहेगा, लिवर का रोग चल रहा है, प्रोस्टेट की प्रॉब्लम चल रही है ऑलरेडी, परेशानी होगी। जिनको किडनी के रोग हैं, गॉल ब्लैडर के रोग हैं, उनकी भी परेशानी बढ़ेगी। तो ओवरऑल इन सब चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देना है। शुरुआती दस दिन में over thinking, anxiety, sleep disorder, नसों के रोग, स्किन डिसऑर्डर, सर के रोग। बीच के दस दिन में पुनः सर की प्रॉब्लम, सर में बहुत दर्द रहेगा, माइग्रेन की प्रॉब्लम जिनको रहती है दिक्कत बढ़ेगी, रक्त विकार तंग करेंगे और हार्मोनल प्रॉब्लम तंग करेंगे। जो अंतिम दिन है बीस तारीख के बाद, दांतों का दर्द या दांतों की प्रॉब्लम, आंखों के रोग, हार्मोनल इश्यूज, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स बहुत तंग करेगी और नसों के रोग बहुत तंग करेंगे। आ, इस महीने जिनको कोई भी क्रॉनिक डिजीज़ है, जिसके लिए रेगुलर दवाइयाँ भी खा रहे हैं, मैं यही कहूँगा कि बहुत ध्यानपूर्वक दवाइयाँ खाइएगा। इसके साथ ही अगर कोई इलाज बहुत टाइम से आपको फ़र्क नहीं कर रहा, थोड़ा सा इस महीने, ये वो ऐसा महीना है जब आप थोड़ा सा इलाज चेंज करके भी देखेंगे, डॉक्टर्स चेंज करके देखेंगे, तो मे भी थोड़ा सा रिलीफ ज़्यादा मिल जाए। उपाय की बात करते हैं, शिव मंदिर जाकर पूरे शिव परिवार का पहले गंगा जल से, फिर दूध से और उसके बाद पुनः गंगा जल से अभिषेक करना है। फिर महादेव के सामने पांच घी के दिए अर्पण करने हैं। हर दिए में चावल के दाने डालने हैं, पूर्ण चावल के, जिनको अक्षत कहते हैं, और फिर शिव चालीसा का पांच बार पाठ करना है। ये उपाय कर लेंगे, अवश्य महीना अच्छा जाएगा। आशा करता हूँ वीडियो काम आएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।